तो गाइज़ आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ख़ास, क्योंकि आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ मैं Fan wheel. तो चलिए हम ओपन करते हैं Fan wheel का box E L T zero six. इस तरीके से आपको इसका बॉक्स देखने को मिलता है, साथ ही साथ इसके अंदर आपको जो Fan wheel के दोनों पार्ट हैं वो देखने को मिलेंगे, इसका स्टैंड, नट बोल्ट, डिस्क्रिप्शन और उसका मशीन। इसी से ऑपरेट होता है हमारा Fan wheel और ये है उसका मास्टर रिमोट। हर एक चीज़ की जानकारी मैं आपको इस वीडियो पर दूंगा, तो वीडियो में पूरा बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको इवेंट से रिलेटेड सारे वीडियोस देखने को मिल सके। तो चलिए मैं अब आपको इस Fan wheel को यूज़ कैसे करना है सारी बातें बताऊंगा। तो चलें अब शुरू करते हैं हम Fan wheel का पूरा वीडियो। तो आप इस मशीन को सबसे पहले असेंबल करने के लिए इस स्टैंड को करेंगे नट बोल्ट से टाइट, ताकि जब भी आप इसको कहीं पर भी लगाएं तो ये मशीन अच्छे तरीके से स्टे कर सके। इस तरीके से आपको कर देना है इसको टाइट। गाइस रिमोट कैसे ऑपरेट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, वीडियो पर बने रहिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसके बाद और क्या प्रोडक्ट को यूज़ करना सीखना है। तो Fan wheel का एक फ़ैन लगाएंगे हम एक साइड और दूसरा दूसरे साइड, और इस नट को करना होगा हमें अच्छे तरह से टाइट, ताकि जब आप इसमें पायरो लगाएं तो ये प्रॉपर तरीके से घूम सके। ठीक है, अभी ये रिमोट से कैसे ऑपरेट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके लिए पहले आपको इसको अच्छे से करना होगा टाइट गाइस। ठीक है, जैसा है आपने टाइट कर लिया है, देन ये आपका एंटीना है, आप दूर से यूज़ करना चाहें तो रिमोट को ऑपरेट करें तो एंटीना को आप पूरा बाहर निकाल लें। और ये सेल से ऑपरेट होता है गाइज, तो आपको सेल जो लगाने हैं इसके अंदर एक डिब्बी होती है, आप उसको निकालें और ओरिजिनल सेल एवरेडी या जो भी अच्छी कंपनी है और महंगे सेल और कॉपी नहीं होनी चाहिए, वो सारे सेल लगाएं ताकि आपकी मशीन अच्छे से पायरो को शॉर्ट कर पाए।
ड्यूरासेल।
अगर आप कॉपी सेल लगाते हैं, सस्ते सेल लगाते हैं तो ये पायरो शॉर्ट नहीं होते हैं। तो आपको हमेशा ओरिजिनल सेल लगाना है और प्लस माइनस देखकर ही सेल को मशीन में फिट करना है। इसमें टोटल आठ सेल लगते हैं। आप इसको अच्छे तरह से लगा दीजिए। जब आपके ये सेल लग जाएंगे तो ये मशीन हो जाएगी ऑन। फिर हम इसको यूज़ करके दिखाएंगे कि आपको रिमोट कैसे ऑपरेट करना है इसका।
और इस तरह से इसको आप अंदर फिट कर दें। और ये बहुत ही अच्छा बॉक्स है जो आपको सेफ करके देता है आपके सेल्स वगैरह को कि आप ये मिस ना हो सकें। अब हमने जैसे ही इसको फिट किया है, अब आप इसकी बटन्स को जैसे ही ऑन करेंगे, आप देखेंगे कि ये मशीन के अंदर रेड कलर का बल्ब ऑन हो जाएगा। तो यूज़ करने से पहले आप फ़ैन को अच्छी तरह से टाइट कर लें। टाइट करने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ऑन ऑफ का आप बटन ऑन करेंगे, सेल लगा लिया था हमने। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसके फैंस को आपको घुमाना कैसे और पायरो को शॉर्ट कैसे करना है, ठीक है। तो अभी हम करते हैं इसको ऑन, और ये है ए नंबर की बटन जिससे एक साइड का फ़ैन घूमेगा और डी से होगा ये ऑफ, बी से होगा दूसरे साइड का फ़ैन ऑन और डी से ये भी होगा ऑफ। और जब आप दबाते हैं सी, तो सी से क्या होगा आप देख सकते हैं, एक घूमेगा एंटी क्लॉक तो दूसरा क्लॉकवाइज। तो गाइज जब ये वीडियो आप देखेंगे पायरो के साथ तो आपको जो इम्पैक्ट इसका देखने को मिलेगा आप खुद ही समझ जाएंगे कि कितनी यूज़फुल मशीन है ये वेडिंग इवेंट प्लानर्स लोगों के लिए। तो देखें इस वीडियो को कि किस तरह से आपको रिमोट को यूज़ करना है गाइज़। और ज़्यादा दूर से आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसका एंटीना निकाल दीजिएगा तो ये अटैच हो जाएगा। अब आप देख लिए होंगे कि किस तरीके से आपको इसको ऑपरेट करना है गाइज़। तो चलिए अब देखते हैं पायरो के साथ वीडियो इस मशीन का। और अब जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अच्छे से अच्छे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहूं।